Hey guys, what's up and welcome back to part two. आखिर के पार्ट टू हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। हमने पार्ट वन ऑलरेडी रिकॉर्ड कर दिया, अगर आपने देखा नहीं तो फटाफट से हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके देख लो। मैं इसका वीडियो का लिंक या तो या तो पिन पे कर दूंगा या तो नीचे डिस्क्रिप्शन में होगा, जाके पहले पार्ट वन जरूर देखना। ये बच्चे जो जून में दे रहे हैं प्लस दिसंबर वाले, इसको जरूर देखना बिकॉज ये एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। इस वीडियो के अंत में हम मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बताऊंगा जो आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होंगे और यारो उसको एकदम अच्छे से याद रखना। We are starting up with video two और यहाँ पे हम पहले डिस्कस करेंगे एलओडीआर के अमेंडमेंट। तो गाइस, जैसे हमने वीडियो वन में डिस्कस किया था, बहुत सारे amendment social stock exchange related है, तो वहां पर भी हमारे पास अमेंडमेंट है जो एलओडीआर वाला अमेंडमेंट है। क्या बोलता है सबसे पहला पॉइंट, बोलते हैं कि भैया अब आपको डिस्क्लोजर्स करने पड़ेंगे। अगर आप एक नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो, आपको डिस्क्लोज करना पड़ेगा, ठीक है। आ, तो आपको क्या क्या डिस्क्लोज करना है, किस किस को करना है, ये हमको इस प्रोविजन में पढ़ना है। पहला बात लिखा है, profit social enterprise yes shall comply with disclosure requirement, जो या तो मेन बोर्ड, एसएमई, आईजीबी। अगर आप एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हो जो प्रॉफिट वाला कर रहा है, प्रॉफिट सोशल एंटरप्राइज, तो ऐसे केस के अंदर आप या तो मेन बोर्ड में लिस्ट हो जाओगे, एसएमई में, आईजीबी में, ठीक है जी। सेकंड बोलते हैं अगर आप एक एनजीओ हो, ठीक है, सो बोलते हैं कि shall be required, shall be required to make an annual disclosure, ठीक है, कहां पे, सोशल स्टॉक एक्सचेंज में। तो भैया जी यहाँ पे बहुत सिंपल सी बात बोल दी, अगर आप एक प्रॉफिट वाले हो तो मेन बोर्ड, एसएमई, जो भी आपका रिस्पेक्टिव एक्सचेंज है वहां पे बता दोगे, और अगर आप एक नॉट फॉर प्रॉफिट हो तो भैया आप बता दोगे सोशल स्टॉक एक्सचेंज। सर कब बताना है? विद इन सिक्सटी डेज बताना है। कब से? सर जब से फाइनेंशियल ईयर खत्म हुआ है। ये नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्टली प्रिंट आउट निकालो। मैं ब्लैंक और एज यूजुअल ब्लैंक और लिखा हुआ दोनों भी आपको लगा दूंगा डिस्क्रिप्शन में। अगला है डिस्क्लोजर। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में, मैंने पूरे वीडियो में बार-बार बोला हुआ है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, तो प्लीज मेक श्योर करो आप इसको पढ़ लो। हालांकि एट द एंड में बता दूंगा कि भी क्या-क्या इंपॉर्टेंट है। भैया डिस्क्लोजर, भैया सोशल एंटरप्राइज को सोशल स्टॉक एक्सचेंज या स्टॉक एक्सचेंज को डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। भैया क्या देना पड़ेगा, आ जाओ। सबसे पहला वो बोलते हैं कि भैया they shall frame a policy, ठीक है, जिसके अंदर मटेरियलिटी जो भी है, जो कंपनी का जो भी मेन चीज होने वाली वो आप डिस्क्लोज करोगे। हालांकि वो डिस्कस या डिसाइड जो चीज मटेरियल है कि नहीं, ये कौन करेगा, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर करेगा, मैनेजमेंट करेगा, जो जनरली ऐसे ही होता है। अगला बोला भैया social enterprise authorise one or more, one or more it's KMP, क्या करने के लिए भैया, फॉर मेकिंग डिस्क्लोजर्स। भैया किसी को बोलेगा भैया आप डिस्क्लोज करोगे, हाँ आपकी जिम्मेदारी, आपकी, ठीक है, आपकी जिम्मेदारी वीडियो शेयर करने की भी। भैया नेक्स्ट, भैया सोशल एंटरप्राइज क्या करेगा, shall disclose any event, shall disclose any event, shall disclose any event, किस लिए भैया, जिसके ऊपर इस ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर क्या जाएगा, मटेरियल इंपैक्ट आ जाएगा। क्या आ जाएगा, मटेरियल इंपैक्ट आ जाएगा। अगला शैल डिस्क्लोज, सर क्या, As soon as not later than seven days, मतलब सात दिनों के अंदर अंदर क्या करना पड़ेगा, ऐसा कोई इवेंट, ऐसा कोई चीज जो कुछ होने वाला है या कुछ हुआ है जिसके ऊपर आपके कुछ इफेक्ट आने वाला है, सात दिनों के अंदर अंदर बताना पड़ेगा। यस, आपको हर एक चीज रेगुलरली अपडेट करनी पड़ेगी। नॉट ओनली दैट, आपको सारे क्वेरीज की रिप्लाई भी करनी पड़ेगी, जो जनरली हम कंपनीज फॉलो करते हैं, यहां पे भी इनको भी करना है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, मेक श्योर करो ये अच्छे से आप पढ़ के जाओ इस आंसर को। अगला बोला है social stock exchange shall disclose on its website, जो इंफॉर्मेशन आप एक्सचेंज को दोगे वो इंफॉर्मेशन आपको वेबसाइट में भी देनी है। ठीक है जी। अगला जी क्या बोला है, आपको डिस्क्लोज करनी है, सोशल एंटरप्राइज डिस्क्लोज करेगा in respect of social impact कि भैया आपको, आपको एक एनुअल इंपैक्ट रिपोर्ट डालनी है। आप एक सोशल एंटरप्राइज हो, आपको एक एनुअल रिपोर्ट डालनी है। कौन सी इंपैक्ट रिपोर्ट है? Annual impact report, annual impact report साल में एक बार आपको करनी पड़ेगी। प्लस आपके एनुअल इंपैक्ट रिपोर्ट है ना, वो आप तो बोलोगे हाँ भैया मैंने देश का बहुत भला कर दिया, ऐसा नहीं होगा। It will be audited, audit होगा, ठीक है। कौन ऑडिट करेगा? एक सोशल ऑडिटर होगा, जिसके अंदर हम ये जो, जो बंदा होगा ये ऑडिट करेगा, भैया आपने जो इंपैक्ट रिपोर्ट बनाया है परफेक्ट है कि नहीं। ठीक है जी। बढ़ते हैं अगले, अ, रेगुलेशन में, ये एलओडीआर का ही है। जो डेविएशन वेरिएशन जो पहले कंसेप्ट हुआ करता था, तो पहले राइट्स इशू, पब्लिक इशू इसमें लगा करता था। अब आप कुछ भी ले लो, rights, public, QIP, preferential issue, कुछ भी ले लो, डेविएशन वेरिएशन उस पर एप्लीकेबल हो जाना है। ठीक है जी। अब एक और चीज बोला गया, every listed not for profit organisation shall file statement, ठीक है, स्टेटमेंट जहां पर कितना पैसा आया, किधर पैसा इस्तेमाल हुआ, किधर पैसा आया, कहां से आया, कितना इस्तेमाल हुआ, और बैलेंस जितना भी बचा हुआ उसका डिटेल आपको क्वार्टरली, क्वार्टरली, क्वार्टरली आपको देना पड़ेगा। Quarterly, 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 annually impact report बना के देना है, एंड क्वार्टरली आपको भैया पैसे खर्च कहां से, कितना और कहां से पैसे आ रहे हैं ये आपको बताना है जी। अगला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे लग रहा है इस बार सवाल इसमें से पूछ लेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बार सवाल इसमें से पूछ लेंगे कि भैया इंडिपेंडेंट डायरेक्टर का अपॉइंट करने का तरीका बता दो। तो भैया जनरली इट इज, पहले तो भैया एसआर से था, अब क्या हो गया भैया, अब अपॉइंट करना है स्पेशल रेजोल्यूशन से। ठीक है, अगर स्पेशल रेजोल्यूशन से नहीं कहना जो पहले भी था, अब अगर उससे नहीं हो रहा है तो आप ओआर से पास कर लो। ये एक अल्टरनेट मेथड आ गया, आप कैसे पास कर लो, ओआर से पास कर लो। ओआर से पास करने के साथ साथ मेरे को जो लोग हाँ बोल रहे हैं, मतलब जो फेवर में है वो ज्यादा होना चाहिए as compare to, as compare to जो लोग ना बोल रहे हैं। ये अल्टरनेट मेथड आ गया इंडिपेंडेंट डायरेक्टर को अपॉइंट करने का। पहले एसआर था, अब भी एसआर है, बट अगर आज मेरे को अल्टरनेट रूट यूज करना है तो भैया ओआर प्लस जितने लोग हाँ कह रहे हैं वो ज्यादा होने चाहिए एज कंपेयर टू ना। सर अगर मैं ऐसे अपॉइंट कर रहा हूं, अगर मुझे उस बंदे को निकालना है, निकाल सकता हूं, 110% निकाल सकते हो, अब निकालो, बट निकालने का procedure as it is same होगा। अगर आपने लाते वक्त अगर सेम प्रोसीजर किया है तो निकालते वक्त भी यही करोगे। ठीक है जी। तो ये हो गया जी एलओडीआर वाली अमेंडमेंट। अब बढ़ता गई टेक ओवर में अमेंडमेंट है रेगुलेशन नंबर एट। मैंने पूरे लेक्चर के वक्त मैंने सारे रेगुलेशन आपको याद करवा दिए थे। Rate eight if you remember, three shares, yes आप याद करो जो रेगुलर लेक्चर में हुआ है, थ्री शेयर्स होता है, बराबर है, फोर हमने सब कुछ पढ़ के रखा है, five, five A, six A, six B, सब कुछ पढ़ के रखा है। अब अमेंडमेंट आया है आठ नंबर। इफ यू रिमेंबर हमने आठ नंबर भी बहुत अलग तरीके से पढ़ा था। एफ टी एस हुआ तो क्या हुआ, नहीं हुआ तो क्या होगा, यस अगर डायरेक्ट है तो क्या हुआ, डीम डायरेक्ट हुआ तो क्या हुआ, मैंने पूरा डायग्राम बना के रखा हुआ है। अब ध्यान देना मेरी बात, इसके अंदर एक कंसेप्ट हुआ करता था, अभी भी है, volume weighted average market price, volume weighted average market price, volume weighted average market price. I hope remember, आपको याद होना चाहिए, हाईएस्ट प्राइस पेड और पेएबल, हमने सब कुछ करके रखा हुआ है क्लासरूम में, एकदम मस्ती तरीके से करके रखा है। बेटा बोला कि भैया volume weighted average market price, volume weighted average market price जो था, जो 60 ट्रेडिंग डेज का जो रूल था, ये पीएसयू के कैलकुलेशन जब भी होगा, पीएसयू जब भी इसका पार्टी होगा, जब भी हम टेक ओवर पीएसयू का करेंगे, ये रूल एप्लीकेबल नहीं होगा। ठीक है, अब ऑब्वियसली बात है उनको कुछ छूट चाहिए, इसीलिए कर रहे हैं। अब ये थोड़ा आपको याद रखना पड़ेगा कि म्यूचुअल फंड्स रिलेटेड है, इसलिए मैंने चैप्टर 11 में म्यूचुअल फंड लिख दिया ऐसा, बट ये बेसिक अमेंडमेंट जो डिस्कशन है इट इज ऑन पीआईटी। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव के लिए, एकदम अच्छे से पढ़ना, इस बार सवाल अच्छे से बन सकते हैं इसमें से। अब हो क्या रहा है, एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट केस हुआ था, ये बैकग्राउंड बता दो, बैकग्राउंड हुआ क्यों, ये अमेंडमेंट लाया क्यों है। एक बहुत बड़ा केस हुआ था कि भैया एक्सिस म्यूचुअल फंड वाले फ्रंट रनिंग कर रहे थे, मतलब अपने फंड से, अभी फंड जब म्यूचुअल फंड चलाते हो तो पैसे पब्लिक के होते हैं, तो इन लोग क्या करते थे, पहले खुद के नाम से शेयर्स खरीदते थे और फिर फंड के पैसे डालते थे। अब डिमांड आता तो शेयर के दाम बढ़ जाती थी, तो ये फ्रंट रनिंग हो रही थी। तो मालूम पड़ा भैया एएमसीज के ऊपर भी हमको ना पीआईटी के प्रावधान लगवाने पड़ेंगे, इसीलिए अब ये सब कंडीशन, ये सब रूल्स एंड रेगुलेशंस आ गए। अब क्या आ गया समझो, लॉ मेकर बोलता है भैया अब पीआईटी के रूल्स एएमसी पे भी एप्लीकेबल होगा। AMC means asset management company. क्या कहता है, अब उनके भी लोग जो ना ही कम्युनिकेट करेंगे ना ही प्रोक्योर करेंगे, ना ही कम्युनिकेट करेंगे ना ही प्रोक्योर करेंगे। क्या इंफॉर्मेशन, यूपीएसआई बेटा, जो, जो लिस्टेड कंपनी या प्रपोज टू बी लिस्टेड कंपनी, अगर इफ यू रिमेंबर ये मेरा रेगुलेशन नंबर थ्री था ऑफ पीआईटी, याद होगा जो रेगुलर लेक्चर बैठे हुए यारो, इसका एक्सेप्शन है, अगर मेरी लीगल ड्यूटी है, मुझे वो फंक्शन करना पड़ेगा, वो इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी, तो दिया तो भी चल जाएगा, चल जाएगा। To perform duty, to discharge legal duty, या लेजिटिमेट पर्पस है भैया, कम्युनिकेट करनी पड़ रही है, आ, तो ऐसे केस के अंदर अगर इंफॉर्मेशन कम्युनिकेट किया तो भी चल जाएगा। पहले ये रूल नहीं थे, अगर आप कम्युनिकेट कर भी रहे थे तो कोई दिक्कत की बात नहीं थी। अगर आज आप कम्युनिकेट करोगे आपके ऊपर पीआईटी का प्रावधान लग जाएगा, आपके ऊपर लग जाएगा फिफ्टीन जी, जी फॉर गंदा ट्रेड, जी फॉर गंदा ट्रेड, और गंदे ट्रेड का पेनल्टी जल्दी से कमेंट बॉक्स में भर दीजिए। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि भैया आपको ना अब पीआईटी में ये बोल दिया भैया कि भैया म्यूचुअल फंड के अंदर जो एएमसीज है उसके अंदर कुछ लोग हैं, क्या नाम रख दिया इनका, उनका नाम रख दिया सर्टन पर्सन। क्या नाम रख दिया उनका, सर्टन पर्सन। कुछ लोगों को अब क्या करना पड़ेगा, डिस्क्लोजर देना पड़ेगा। ठीक है, कौन से लोग हैं सही बोलते हैं भैया designated person of AMC, ट्रस्टी और इमीडिएट रिलेटिव, इन लोगों को डिस्क्लोजर देना पड़ेगा कि भैया उनकी, उनकी होल्डिंग कितनी है, क्वार्टरली बेसिस करनी पड़ेगी, पहली चीज। सेकंड, अगर थ्रेशोल्ड लिमिट के ऊपर ट्रेडिंग हो जाती है तो दो दिन के अंदर अंदर आपको ये डिस्क्लोजर एक्सचेंज को देना पड़ेगा, ठीक है, और एएमसी को तो आना ही है, एक्सचेंज को भी देना पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट चीज आपको याद रखनी है। ऑलवेज रिमेंबर कि ये सर्टन पर्सन कौन है भैया, तो सर्टन पर्सन देखने के लिए आपको पेज नंबर 14 में मेरे साथ दौड़ के जाना पड़ेगा। आ जाओ पेज नंबर 14 में चलते हैं, जहां पे मैंने ऑलरेडी आपको रेफरेंस पे देके रखा हुआ है। ये आ गया मेरा page number, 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 number 14, ये रहा भैया जी मेरे डेजिग्नेटेड पर्सन, ठीक है जी। तो देख लो यहाँ पे बोला भैया हेड ऑफ एएमसी, जिसको आप क्या कह लो, सीईओ बोलो, एमडी बोलो, प्रेसिडेंट बोलो, जो कहना है कह लो, आपकी मर्जी है। डायरेक्टर ले लो एएमसी का, ट्रस्टी का, या सीआईओ ले लो, सीआरओ ले लो, सीओओ ले लो, भाई जिसको लेना ले लो भैया। ये सब कौन लोग हैं? ये सब डेजिग्नेटेड पर्सन है। कौन लोग है भैया जी? ये सब लोग डेजिग्नेटेड पर्सन है, ठीक है जी। यहाँ पे ले लिया fund manager, dealers, research analyst, information security officers, fund operation department, compliance officer, ये सारे लोग साहब जी कौन बन गए? साहब जी लोग बन गए हैं डेजिग्नेटेड पर्सन। अगर बन गए हो डेजिग्नेटेड पर्सन तो भैया आपके ऊपर प्रकोप लग जाएगा सेबी जी का, ठीक है जी, आपके ऊपर प्रकोप लग जाएगा सेबी जी का। और हम चले डेजिग्नेटेड पर्सन की तरफ। अब भैया तेजी से हम आ गए आखिरी वाले अमेंडमेंट में, दो है स्कोर्स के ऊपर। भैया स्कोर्स के ऊपर चार पॉइंटर है जो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला, ए इंसान, ए बालक, अगर तुझे लगता है कि तेरे साथ गलत हुआ है, पाप हुआ है, अन्याय हुआ है, अत्याचार हुआ है, डायरेक्ट सेबी या स्कोर्स के पास पहले मत जा। The very first task will be go and approach listed company, या जिसने भी आपके साथ गलत किया, इंटरमीडिएटरी, उनके पास जाओ। अगर वो जवाब नहीं दे रहे तो भैया उसके बाद 30 दिन के अंदर अंदर हमारे पास आ जाओ। ये पहली चीज है। सेकंड चीज, पहले ना लिमिटेशन पीरियड हुआ नहीं करती थी, जब जाना जब चले जाओ। अब बोला कि जब भी आपके साथ गलत गलत हुआ है, आपके पास 1 ईयर की लिमिटेशन पीरियड होती है कि भैया आप एक साल के अंदर कर दो, वरना आपने डाला, आपने फाइलिंग करी, आपका हो जाएगा रिजेक्शन। एक और चीज है वन टाइम रिव्यू, ये काइंड ऑफ डीआरएस जैसा है, धोनी करता नहीं ऐसे, वैसे डीआरएस ही है। अब धोनी जब डीआरएस करता है तो भैया आउट ही आउट है, मतलब जो डीआरएस की जरूरत नहीं, थर्ड अंपायर बोले कि धोनी ने डीआरएस करके खत्म करो, वैसे ये वन टाइम रिव्यू आ गया, वन टाइम रिव्यू आ गया। सर मतलब क्या है? अरे भैया उसने एटीआर फाइल कर दी, कंपनी ने एटीआर फाइल की, स्कोर वालों ने देखा ये तो बहुत बढ़िया है, सब सही है भैया, सही उनको लग रहा है, सही शायद मेरे लिए नहीं होगा, तो लॉ बोलता है कोई दिक्कत नहीं, आप डीआरएस ले लो धोनी की तरह, क्या ले लो, डीआरएस ले लो, मतलब सर वन टाइम रिव्यू ले लो, वन टाइम रिव्यू ले लो भैया, जिसके अंदर जब से प्रॉब्लम रिड्रेस हुआ, एटीआर वगैरह फाइल हो गया, वहां से 15 डेज के अंदर अंदर आपको फाइल करना पड़ेगा। जैसे तुमने क्रिकेट में देखी, कुछ सेकंडों के अंदर आपको क्या करना पड़ता है, डीआरएस लेना पड़ता है, वैसे ही यहां पर 15 दिन का चीज दिया है। अब जो भी इंटरमीडिएटरी, अब जो भी intermediary company propose to be listed company, जितने भी लोग हैं, जितने भी लोग हैं, उनको बोला कि साहब देखो अब से आपको स्कोर्स में लिस्ट करना पड़ेगा। बट स्कोर्स में आप जब भी लिस्ट कराओगे अब ऑटोमेटिक है, बिकॉज हर चीज वेबसाइट के माध्यम से होने वाला है, ठीक है जी। अब ऑब्वियसली बात है, इस वीडियो के अंत में आप आगे हो, आई थिंक ये 15-20 मिनट की वीडियो बनी होगी। पहला वीडियो एक, एक डेढ़ घंटे का बना होगा और ये दूसरा वीडियो बना रहा हूं मैं। यारो बहुत इंपॉर्टेंट है कि भी आप कंसेप्चुअल क्लैरिटी रखो, क्लैरिटी रखोगे नहीं हिल जाओगे, पैनिक नहीं होना एग्जाम के दिन। एग्जाम के दिन अगर पैनिक हो गए ना तो जो आता है वो भी नहीं आएगा। नई चीज अब मत पढ़ो, नई चीज अब मत पढ़ो, अगर नई चीज पढ़ने लग गए हालत खराब हो जाएगी। एकदम काम रहो और पेपर अच्छे से लिखो, जितना हो सके अच्छे से लिख कर आओ, एकदम काम लेकर क्वेश्चन पढ़ो और क्वेश्चन का आंसर सोचो, कुछ भी मत लिखो, कुछ भी लिखोगे तो मार्क्स नहीं मिलना है, प्रॉपर तरीके से लिखो। यारो at the end of the video मैं आपको ये कहना चाहता हूँ, इंपॉर्टेंट सारी चीजें इस अमेंडमेंट रिलेटेड, जैसे कि ये लिमिटेशन को याद रखना है, बहुत अच्छा है। स्कोर्स की अमेंडमेंट याद रखनी, बहुत ब्यूटीफुल सा अमेंडमेंट है। दूसरा भैया जी ये जो मैंने आपको बताया पूरा पूछ लेंगे, भैया बताओ क्या क्या चीज होगी अब, तो ये इंपॉर्टेंट है। इंडिपेंडेंट वाला इंपॉर्टेंट है, याद रखना, इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये सारे इंपॉर्टेंट ही है, बट ज्यादा इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है। अब बोलोगे सर आप सभी तो इंपॉर्टेंट बता रहे हो, अरे ऐसा नहीं पगले, ये देख, ये सब, ये जो इंपॉर्टेंट इसकी, इसको तो भैया नोट से कर लेना, यहीं से डायरेक्टली कर लेना, ठीक है, डायरेक्टली यहीं से कर लेना। सारे चीज मैंने एकदम कंप्लाई करके रखा हुआ है और पुराने वीडियो में मैंने बता ही दिया था जैसे कि किस तरीके से आप करोगे। सोशल स्टॉक एक्सचेंज एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है भैया, मैं आपको हज़ार बार बोल रहा हूँ, तो शेयर सोशल स्टॉक एक्सचेंज हज़ार बार मैं बोल रहा हूँ, इंपॉर्टेंट है, हज़ार बार इंपॉर्टेंट है। सोशल स्टॉक एक्सचेंज वाले कंसेप्ट जो आईसीडीआर में एप्लीकेबल है। सेकंड इंपॉर्टेंट थिंग स्कोर्स वाले अच्छे से करना, मैं वापस लिख देता हूँ यहाँ पे, सोशल स्टॉक एक्सचेंज वाले इंपॉर्टेंट है, जो भी है एलओडीआर में, आईसीडीआर में। अ, उसके बाद मैं बता रहा था भैया आपको पीआईटी के प्रावधान जो अभी एएमसी में एप्लीकेबल हो गए, याद रखना इंपॉर्टेंट है ये। उसके साथ साथ इंडिपेंडेंट डायरेक्टर जो एलओडीआर के अंदर आया, ये इंपॉर्टेंट है। ये तीन चार आइटम बहुत अच्छे से करना, बट आई बिलीव ये नोट्स अगर आपको मिल गए आप तूफान कर दोगे पूरे एग्जाम के अंदर। बट यस, फटाफट से इस वीडियो को शेयर कर दो, मैक्सिमम लोगों तक पहुंचा दो। और हाँ, ये नोट्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, आप इसको डिस्क्रिप्शन से यूज करो, डाउनलोड करो और, अ, प्रिंट आउट ले लो, टाइम वेस्ट नहीं करो, ठीक है। मिलते हैं बहुत जल्दी अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, नमस्कार, शुभ शुभ रात्रि and all the best for your examination.